गंभीर चक्रवाती तूफान रिमाल आज 26 मई 2024 को साढ़े ग्यारह बजे भारतीय समय के अनुसार बंगाल की उत्तरी खाड़ी के पास लैटिट्यूड 20.2 डिग्री नॉर्थ और लॉन्गिट्यूड 89.2 डिग्री ईस्ट के पास खेपुपारा, जो कि बांग्लादेश में है, यहाँ से करीब 220 किलोमीटर दक्षिण दक्षिण पश्चिम, साथ ही साथ मोंगला जो कि बांग्लादेश में है, वहाँ से 260 किलोमीटर दक्षिण और सागर द्वीप समूह जो कि पश्चिम बंगाल में है, वहाँ से 210 किलोमीटर दक्षिण पूर्व और कैनिंग जो कि पश्चिम बंगाल में है, वहाँ से 230 किलोमीटर दक्षिण दक्षिण पूर्व में केंद्रित था। वर्तमान में ये इस चक्रवात का के केंद्र के आसपास 95 से 105 किलोमीटर पर आवर से लेकर के 115 किलोमीटर्स की दर से अधिकतम निरंतर हवा की गति बनी हुई है। इसके अलावा इसके उत्तर की ओर बढ़ने और तेज़ होने और 26 मई 2024 की आधी रात तक गंभीर चक्रवाती तूफान के रूप में मोंगला बांग्लादेश के दक्षिण पश्चिम के करीब सागर द्वीप समूह और खेपुपारा के बीच बांग्लादेश और आसपास के पश्चिम बंगाल तटों को पार करने की बहुत संभावना है और उस वक्त हवा की अधिकतम गति 110 से 120 किलोमीटर प्रति घंटे से बढ़कर 135 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंच सकती है।